Assalamu alaikum and a very good morning my dear students. Uh, today in this video I'm gonna explain the second part of the first part, second portion of the first part. हमने इससे पहले क्या है फर्स्ट पार्ट का फर्स्ट पोर्शन पढ़ लिया है। अब हम उसी में क्या है सेकंड फर्स्ट पार्ट का सेकंड पोर्शन क्या है डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। आपको पता है कि इससे पहले क्या है राजा के जितनी बेटियां थी सब सबका नाम उसने क्या है मंथ्स के नाम पर नाम रख दिया था। उसमें एक बेटी थी सितंबर, और सितंबर के क्या है उसने जो गिफ्ट दी थी पैरट, वो पैरट क्या हो गया था, मर गया था, जिसकी वजह से वो बहुत रो रही थी। और सारे लोगों ने घर के क्या है महल के सारे लोगों ने उसको चुप कराने की कोशिश की, लेकिन कोई चुप नहीं, वो चुप नहीं हुई। और नौकरानी में मेड्स ऑफ ऑनर्स मतलब नौकरानी भी क्या है उसको चुप कराने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कुछ ना हो सका किसी से, और वो रोते रोते क्या है भूखे सो गई थी। तो एक बर्ड क्या है सिंगिंग बर्ड आई, गुनगुनाने वाली गाने वाली बर्ड आई, तो वो बहुत खुश हो गई और उसी के और उसने कहा कि क्या है, क्या तुम मुझे अपना पेट समझोगी, अपना पालतू जानवर बनाओगी? तो वो रेडी हो गई थी और क्या है रात में क्या है वो गाते गाते उसको सुला दी थी और वो सो गई थी गाना सुनते सुनते उस बर्ड का। अब उसके बाद क्या हुआ, when she awoke next day the little bird was still there. जब वो क्या है दूसरे दिन उठी तो छोटी चिड़िया अभी भी वहीं थी। And as she opened her eyes he said good morning. और जैसे ही सितंबर ने अपनी आंखें खोली उसने कहा good morning. The maids of honours brought in her breakfast. और जब मेड्स ऑफ ऑनर यानी नौकरानी, वो औरतें जो प्रिंसेस को अटेंड करती हैं, मतलब कि वुमन अटेंडिंग प्रिंसेस मतलब नौकरानी कर सकते हैं आप। इससे पहले क्या है मैंने क्लियर नहीं किया था, लेकिन इसमें आपको क्लियर हो गया कि मेड्स ऑफ ऑनर मीन्स क्या, नौकरानी भी कर सकते हैं। मेड्स मीन्स नौकर ही, नौकरानी ही होता है। सो मेड्स ऑफ ऑनर, ये ऑनर इसलिए लगाते हैं कि वो क्या है राजकुमारी की नौकरानी होती है, आम नौकरानी कॉमन साधारण नौकरानी नहीं होती है, तो इसलिए उनके उनके साथ ऑनर लग जाता है, मेड्स ऑफ ऑनर। तो नौकरानी अंदर क्या है उसका ब्रेकफास्ट लेके आई, नाश्ता लेके आई। And he ate rice out of her hand. उसने नौकरान यानी चिड़िया ने उसके हाथों से, किसके हाथों से, Princess September के हाथों से चावल खाए। And he and he had his bath in her saucer. और उसने नहाया भी उसी के सॉसर में, यानी जिस सॉसर में, जिस टब में वो नहाती थी उसी टब में उसने भी नहाया। सॉसर ये असल प्रिच की मीनिंग में होता है, लेकिन यहाँ पे प्रिच का मतलब प्रिच नहीं है, बल्कि वो सॉसर वो क्या है बड़ा सा टब होता है जिसमें नहाया जाता है, ठीक है। ऑलरेडी पानी होता है, साबुन वाबुन सब क्या है, तो जो थोड़ा सा एडवांस टाइप के लड़कियाँ होती है, लोग होते हैं, वो उसी में नहाते हैं, तो उसी के सॉसर में उसने भी नहाया, ठीक है। तो बड़ा सा टब होता है, बाथ टब, उसको सॉसर बोल दिया यहाँ पे इन्होंने। He began to sing again so beautifully that the maids of honor were quite surprised.
उसने फिर क्या है इतनी खूबसूरत अंदाज में खूबसूरती से गाना गाना शुरू कर दिया कि नौकरानियाँ बहुत हैरान हो गई। For they had never heard anything like it, इसलिए कि उन्होंने इस तरीके की कोई चीज़ कभी सुनी नहीं थी। And Princess September was very very proud and happy. Princess September बहुत खुश और प्राउड थी, गर्व हो रहा था, गर्व फील कर रही थी। Now I want to show you to my eight sisters, said princess. Princess ने कहा कि अब मैं तुम्हें uh, अपनी बहनों को दिखाऊंगी। She stretched out the finger, the first finger of her right hand. उसने अपने दाहिने हाथ की पहली उंगली को क्या है इसे फैला दिया ताकि so that it served as a perch, ताकि ये क्या हो जाए ब्रांच की तरह बन जाए, जैसे ब्रांच होती डाली होती डाली की तरह बन जाए। And the little bird flew down and sat on it. और जब बना लिया उसने ऐसे उंगली फैला दी तो छोटी चिड़िया उस पर उड़ी और उसके ऊपर बैठ गई। Then followed by her maids of honour she went through the palace and called on each of the princess. फिर वो नौकरानी के फिर वो आगे आगे और उसके पीछे पीछे नौकरानी जा रही थी और जाते जाते वो क्या है पूरे महल में गई और उसने हर एक प्रिंसेस को अपनी बहनों को बुलाया। And for each of them the little bird sang a different song. और हर एक बहन के लिए उसने छोटी चिड़िया ने अलग अलग गाना गाया। But the parrots could only say God save the king and pretty Polly. लेकिन पैरट्स जो थे उनके वो सिर्फ यही बोल पाते थे गॉड सेव the king, Allah king को यानी राजा को महफूज रखे, उनकी हिफाजत करे। एंड प्रिटी पॉली, और यही बोल पाते, प्रिटी पॉली बोल पाते थे बस। At last she showed the little bird to the king and the queen. आखिर में उसने छोटी चिड़िया को राजा और रानी को भी दिखलाया, अपने फादर एंड मदर को। They were surprised and delighted. वो भी हैरान थे और खुश थे, बहुत खुश हुए। I knew I was right to send you to bed without any supper, said the queen. रानी ने कहा, इसकी अम्मी ने, कि मैं जानती थी कि मैं सही काम कर रही हूँ कि तुमको बिना खाने के बेड पर भेज दिया। This bird sings much better than the parrot, said the king. और राजा ने कहा कि ये तो पैरट से अच्छा गाता है, अच्छा गाती है चिड़िया। I should have I should I should have thought you got quite tired of hearing people say God save the king, said the queen. रानी ने कहा कि मैं सोचती थी कि आप लोगों को God save the king, God save the king कहते कहते सुन सुन करके क्या है तुम थक गए होंगे, पक गए होंगे। I can't think why those girls wanted to teach their parrots to say it too.
मैं नहीं समझती कि ये लड़कियाँ क्यों इन पैरट्स को भी गॉड सेव द किंग कहते हुए कहने का कहने कहना क्यों सिखाती हैं। सो, मुझे लगता है कि आप इसे थक गए होंगे। तो फिर राजा ने क्या बोला, the sentiment is admirable said the king. राजा ने कहा कि ये इमोशन, ये सेंटिमेंट मतलब तारीफ़ के लायक है कि लोग बोलें गॉड सेव द किंग, यानी ये वर्ड तारीफ़ के लायक है। And I never mind how often I hear it, मुझे इससे सुनने में कितनी बार मैं सुनूँ इससे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है कितनी बार सुनूँ। But I do get tired of hearing those parrots say फिर प्रीटी पॉली, लेकिन मैं इन पैरट्स को प्रीटी पॉली प्रीटी पॉली बार बार बोलते हुए आ, सुन सुन करके पक गया हूँ। ठीक है। They say it in seven different languages said the princess. Princess ने कहा कि ये तो आ, सात डिफरेंट लैंग्वेज में बोलते हैं, अलग अलग लैंग्वेज में बोलते हैं। ठीक है, तो इससे आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। I dare say they do said the king. राजा ने कहा मैं भी यही कहता हूँ कि वो आ, बोलते हैं सात लैंग्वेज में। But it reminds me too much of my counsellors, लेकिन इनके बोलने की वजह से मुझे क्या है, मेरे वज़ीर याद आ जाते हैं। काउंसलर्स मतलब वज़ीर, मेरे वज़ीर याद आ जाते हैं। They say the same thing in seven different ways, और वो साथ ही सात अलग अलग तरीके से एक ही सेम बात कह, करते हैं। And it never means anything in any way they say it, और सात अलग अलग तरीके से वो एक ही बात बोलते हैं और उसका कोई मतलब समझ में नहीं आता है। तो बिल्कुल ये मेरे काउंसलर वज़ीरों की क्या याद दिला देता है, इसलिए मुझे क्या है अच्छा नहीं लगता, बोर हो जाता हूँ। प्रीटी पोली प्रीटी पोली क्या है सुन सुन करके। The princess were vexed at this, है ना, रानी जो राजकुमारी थी वो इस पर क्या है बहुत दुखी हो गई। वेक्स्ड एट दिस, इस पर दुखी हो गई। And the parrots looked very glum indeed, और पैरट्स भी क्या है बहुत दुखी हो गए थे। But Princess September ran through all the rooms of the palace. Um, लेकिन Princess September पूरे पैलेस के, पूरे महल के कमरों में क्या खूब दौड़ती रही। सिंगिंग लाइक अ लार्क, बिल्कुल एक अबाबिल की तरह गाते हुए। लार्क मीन्स क्या है, अबाबिल कर सकते हैं, अबाबिल एक बर्ड होती है। Singing like a lark, lark की तरह गाते हुए, अबाबिल की तरह गाते हुए। While the little bird flew round and round her singing like a nightingale, वो दौड़ती थी क्या है अबाबिल की तरह गाते गाते, और जबकि छोटी चिड़िया उसके चारों तरफ क्या है बुलबुल की तरह गाते हुए क्या घूम रही थी, घूमती रहती थी। Things went on like this for several days, ऐसे ही चीज़ें कई दिनों तक चलती रही। And then the eight princess put their heads together, लेकिन फिर क्या है आठों प्रिंसेस जो थी वो मतलब इकट्ठे हो गए। पुट their heads together मतलब आपस में मिलकर उन्होंने बात की। They went to September and sat down in a circle round her. वो सितंबर के पास गई और क्या है गोला बना करके उसके चारों तरफ बैठ गई और क्या बोली, माय पुअर September, मेरी uh, मेरी बेचारी September, they said, उन्होंने कहा, we are sorry for the death of your beautiful parrot. हमें क्या है तुम्हारे खूबसूरत पैरट के मरने से बहुत दुख हुआ। I it must be dreadful for you not to have a pet bird as we have. बड़ी मतलब दुख की बात है कि जैसे हमारे पास एक पेट बर्ड है, पालतू चिड़िया है, तुम्हारे पास नहीं है। So we have all put our pocket money together and we are going to buy you a lovely green and yellow parrot. इसलिए हम सब ने अपने पॉकेट मनी को जमा किया है, पैसा जमा किया है जो जेब खर्च हमें मिलता था, और अब हम क्या है तुम्हारे लिए एक प्यारा सा हरा सा पीला सा पैरट खरीदने जाने वाले हैं, जा रहे हैं। Thank you for nothing said September. September ने कहा हाँ आपका शुक्रिया, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। I have a pet bird, मेरे पास एक पालतू जानवर है, which sings the most charming songs to me, जो बहुत ही खूबसूरत अंदाज में क्या गीत सुनाती है मुझे। And I don't know what on earth I should do with a green and yellow parrot. और मुझे नहीं लगता कि मैं क्या करूँगी हरे और क्या पीले पैरट को लेकर के मैं ज़मीन पर क्या करूँगी। Well my dear, they said, it's absurd to talk of your bird when the little fellow flies in and out just as he likes. अच्छा मेरी प्यारी, उन्होंने कहा कि लेकिन बड़ा ख़राब लगता है हाँ, तुम्हारे छोटी चिड़िया के बारे में बात करने बात करने से बड़ा बात करने बात करना बड़ा ख़राब लगता है जब वो छोटी चिड़िया अंदर बाहर इधर उधर जैसे चाहती है दौड़ती रहती है, उड़ती रहती है। They looked round the room and raised their eyebrows. उन्होंने क्या है अपने आ, कमरे की तरफ क्या है चारों तरफ चारों तरफ देखा, एंड रेज्ड their eyebrows, और अपनी भाव उठाई, यानी उठा उठा करके देखा कहीं वो नज़र नहीं आई। तो क्या बोली, do you mind our asking where your bird is now, they said. उन्होंने कहा कि आप हमारे पूछने से बुरा तो नहीं मानेंगी कि तुम्हारी चिड़िया आप कहाँ हैं। He has gone to pay a visit to his father in law said Princess September. Princess September ने कहा कि वो तो अपने आ, आ, अपने ससुर से मिलने गई। फादर इन लॉ ससुर, मदर इन लॉ सास, और इसी सिस्टर इन लॉ भाभी, ब्रदर इन लॉ तुम्हारा वो साला भी हो सकता है और ब्रदर इन लॉ बहनोई भी हो सकता है। और भी जितने भी रिश्ते रिश्ते में आते हैं, जेठ है, देवर है, सब के सब क्या ब्रदर इन लॉ होते हैं। तो इन लॉ किसी भी वर्ड के साथ लगा दिया जाए रिलेशन के साथ, तो वो मतलब ससुराली रिश्ते में से हो जाता है, ठीक है, ससुराली रिश्ते में से हो जाता है। और डॉटर इन लॉ बहू हो जाएगी, और सन इन लॉ ये आपका दामाद हो जाएगा, ठीक है, ऐसी सब होता है। तो फादर इन लॉ मतलब ससुर। तो Princess September ने कहा कि वो ससुर, अपने ससुर से मिलने गई है। And what makes you think he will come back as the princess. दूसरी राजकुमारियों ने पूछा कि तुम्हें क्या लगता है और तुम्हें, तुम कैसे मान सकती हो कि वो वापस आएगी। He always does come back said September. September ने कहा कि वो हमेशा वापस आती है। Well my dear said the eight princess, if you will take our advice you won't run any risk like that. अच्छा मेरी प्यारी, आठों राजकुमारियों ने कहा कि अगर तुम हमारी नसीहत को मानोगी, हमारा, हमारा मशवरा, हमारी एडवाइस को लोगी, तो तुम क्या है ख़तरे से, ख़तरे में, हमारा मशवरा यही है कि तुम ख़तरे में मत पड़ो इस तरीके के। You won't run any risk like that, तुम क्या है इसी तरीके, तुम इस तरीके के ख़तरे में मत पड़ो। इफ़ ही कम्स बैक, अगर वो आती है, एंड माइंड यू, और तुम्हारा ख्याल करती है, if he does you will be lucky, अगर वो आती है तो तुम खुशकिस्मत हो। Pop him into the cage, अगर वो आ जाए uh, तो तुम उसको क्या है uh, पिंजड़े में रख दो। एंड कीप हिम देयर, और उसको वहीं रखो। That's the only way you can be sure of him, और यही एक तरीका है कि तुम उसके बारे में यकीन रख सकती हो कि वो तुम्हारे साथ रहेगी। अगर तुम इसे खोल खुले छोड़े रखोगी तो वो कोई मतलब रिस्क, ये ख़तरा है कि वो वापस आएगी, मतलब ये रिस्क है, इसलिए क्या है उसको रख लो, पिंजड़े के अंदर रख लो। Safety first, but I like to have him fly about the room, said the young Princess September. छोटी Princess September ने कहा कि लेकिन मैं तो उसे इधर उधर उड़ते हुए, कमरे में उड़ते हुए देखना पसंद करती हूँ। Safety first, said her sisters ominously. उसकी बहनों ने वार्निंग देते हुए, धमकाते हुए कहा कि देखो सेफ्टी पहले है, ठीक है। दे गॉट अप, और ये कह करके वो उठी, and walked out of the room, और कमरे से चली गई, शेकिंग देयर हैंड्स हेड्स, अपने सरों को हिलाते हुए। And they left September very uneasy, और उन्होंने September को बहुत परेशान करके रख दिया। So okay student, this was the explanation of the first part completely. I hope you got it, enjoyed it, keep it up, the goal is ahead of you. The second part inshallah we will discuss in next video.